Very good evening student. बेटा क्लास स्टार्ट करेंगे CURRENT AFFAIRS की। देखिए 29 और 30 NOVEMBER को जो भी करंट के क्वेश्चन बने हैं आपके एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से जो बेस्ट क्वेश्चन हैं वो इस क्लास में आपको देखने को मिलेंगे और सभी क्वेश्चंस को उनके स्टैटिक पॉइंट के साथ नोट करते हुए चलना है आपको, ठीक है। तो बेटा क्लास स्टार्ट करते हैं। ये रहा आज का फर्स्ट क्वेश्चन। देखो हाल ही में यूएसए ने कौन से ग्रह पर नमक के ग्लेशियर्स की खोज की है? In which planet USA recently discovered salt glacier? तो बेटा ये नमक का जो ग्लेशियर है ये कहां पर खोज हो चुकी है? बेटा ये चित्र आप देख रहे हो ना, ये यहां पर आपको ये पिक्चर दिखाई दे रही है, ये नमक का ग्लेशियर। तो बेटा कहां पर इसकी खोज हो चुकी है? तो कौन सा प्लानेट है? तो नेपच्यून, मर्क्यूरी, अर्थ या मार्स। तो बेटा यूएसए ने नमक के ग्लेशियर की खोज कर ली है कौन से प्लानेट पर? यह है मर्क्यूरी। इससे यूएसए ने बताया कि इससे लाइफ की पॉसिबिलिटी बढ़ जाती है यहां पर, लेकिन इसमें और भी बहुत सारी बाधाएं हैं, है ना। मैं मर्क्यूरी के बारे में आपके सामने थोड़ा सा मैं डिस्कस करूंगा। देखिए यहां पर अपना जो प्लानेट है बेटा ये है कौन सा? मर्क्यूरी। मर्क्यूरी प्लानेट यानी बुध। बुध के बारे में हम डिस्कस करेंगे। देखो बुध एक तो नियरेस्ट प्लानेट है अपना, सूर्य का सबसे नजदीकी प्लानेट कौन सा? नियरेस्ट टू द सन, सूर्य का सबसे नजदीक, और ये सबसे छोटा भी है, है ना, स्मॉलेस्ट प्लानेट है भाई, है ना। क्या इसके पास अपने उपग्रह हैं? क्या इसके पास अपने सैटेलाइट हैं? नो सैटेलाइट, इसका कोई भी उपग्रह नहीं है, नो सैटेलाइट, नो सैटेलाइट, इसके पास कोई भी अपना उपग्रह नहीं है, है ना, इसके पास कोई भी अपना उपग्रह नहीं है। बुध की मैं बात कर रहा हूं, मर्क्यूरी की सबसे नजदीक है सूर्य के, है ना, सबसे छोटा है ये, इसके पास अपना कोई भी उपग्रह नहीं है। और क्या खास बात है बेटा इसकी, और खास बात सुनेंगे, इसमें सबसे ज्यादा टेप्टर है, टेप्टर। देखिए टेप्टर को और क्या बोलते हैं? टेप्टर को बोलते हैं, टेप्टर को बोलते हैं तापांतर। क्या बोलते हैं? तापांतर, ठीक है। तापांतर क्या होता है? Temperature difference between highest temperature और लोएस्ट टेम्परेचर। तो ये टेम्परेचर डिफरेंस जो होता है ना उसको टेप्टर बोलते हैं बेटा। तो सबसे ज्यादा टेप्टर ये बुध का ही है। सुनिए बेटा, ये चीज आपको और कहीं पर नहीं मिलेगी, मैं आपको ये चीज बता रहा हूं। सुनिए बेटा, देखो बुध का यानी मर्क्यूरी का जो हाईएस्ट टेम्परेचर है वो 427 डिग्री सेल्सियस होता है बेटा, और जो लोवेस्ट टेम्परेचर है बुध का सबसे कम वो होता है माइनस वन सेवेंटी थ्री डिग्री सेल्सियस। तो ये हाईएस्ट है और ये लोवेस्ट है, इन दोनों का डिफरेंस क्या हो गया? इन दोनों का डिफरेंस आ गया बेटा 600। तो टेप्टर कितना है बुध ग्रह का? टेप्टर, temperature difference between highest temperature और लोवेस्ट टेम्परेचर, तो टेम्परेचर डिफरेंस है 600, यहां पर इन दोनों को जोड़ा जाएगा। तो बेटा इतना ज्यादा तापांतर, इतना ज्यादा टेप्टर किसी भी प्लैनेट का नहीं है, है ना। ये बुध की विशेषता मैं आपको बता रहा हूं बेटा। सुनिए आगे और पॉइंट, मैं यहां पर आगे और फिफ्थ पॉइंट आपको और भी बता दूं। इसका रोटेशन टाइमिंग कितना होता है? रोटेशन, बुध कितने दिन में या कितने घंटे में अपने अक्ष पर, अपनी धुरी पर घूम जाता है? तो बेटा रोटेशन टाइमिंग है इसका 59 डेज, 59 डेज। और इसका रेवोल्यूशन टाइमिंग यानी परिक्रमण टाइमिंग कितना है? ये सन के अराउंड कितने दिन में घूम लेता है बेटा? लगभग 88 डेज, 88 दिन में ये रिवॉल्व होगा अराउंड ऑफ सन, है ना। ये 59 डेज में ये घूम जाता है, घूर्णन करता है अपने ही एक्सिस पर, अपनी धुरी पर घूम जाता है। तो रोटेशन टाइमिंग 59 डेज और रेवोल्यूशन टाइमिंग 88 डेज, ठीक है। इसका टेम्परेचर कितना है? 600 है। इसका हाईएस्ट टेम्परेचर कितना है? 427 डिग्री सेल्सियस है। लोएस्ट टेम्परेचर कितना है जो रात में हो जाता है? माइनस वन सेवेंटी थ्री डिग्री सेल्सियस। दोनों का टेम्परेचर हो गया कितना? 600। तो ये था बेटा बुध के बारे में जानकारी। यूएसए ने हमें बताया, यूएसए ने हमें बताया कि बुध के बारे में क्या बताया कि वहां पर नमक के ग्लेशियर देखने को मिले हैं, नमक के ग्लेशियर वहां पर देखने को मिले हैं बेटा, ठीक है ना। वहां पर ये कुछ ऐसा, वहां पर जो है ना कुछ गर्त, कुछ गड्ढे, कुछ गड्ढे ऐसे मिले हैं जहां पर जो बोला जाए कि वो सब्लिमेशन के कुछ गड्ढे मिले हैं। सब्लिमेशन क्या होता है? ऊर्ध्वपातन होता है बेटा। सब्लिमेशन के कुछ गड्ढे मिले हैं, है ना। सब्लिमेशन मतलब ऊर्ध्वपातन, सुनिए ऊर्ध्वपातन, ठीक है, इसको इंग्लिश में बोलते हैं सब्लिमेशन। सब्लिमेशन ध्यान से सुनना, ये वो चीज है बेटा जब हम किसी भी सॉलिड पार्ट को जलाते हैं, गर्म करते हैं, तो वो लिक्विड फॉर्म में ना होकर सीधा गैस फॉर्म में आ जाता है, सीधा उसकी गैस बन जाती है। लाइक कपूर, जैसे कपूर होता है, ऐसे ही यहां पर भी है। बुध के अंदर वो गर्म होता है और सीधा गैस में चला जाता है, जिससे वहां पर काफी गड्ढे बने हैं, है ना। कुछ ऐसे वहां पर गर्त यानी गड्ढे मिले हैं।
ऐसे वहाँ पर गड्ढे मिले हैं, है ना। कैसे गड्ढे? सब्लिमेशन की फॉर्म में वहाँ पर गड्ढे मिले हैं। वहाँ पर नमक के कुछ गड्ढे मिले हैं, नमक वहाँ पर मिला है, ठीक है बेटा। सूर्य का ये सबसे छोटा प्लानिट है। हाल ही में यूएसए ने कौन से ग्रह पर, कौन से ग्रह पर? मरकरी पर ग्लेशियर, नमक के ग्लेशियर की खोज कर ली बेटा। और ये सीधे सीधे जो हैं ये जलवाष्प हो जाता है सीधा सीधा और एक गड्ढा बन जाता है वहाँ पर। और ये कैसे गड्ढे बने हैं? सब्लिमेशन के गड्ढे हैं, ऊर्ध्वपातन के गड्ढे हैं, जो सीधा, जो सीधा का सीधा वाष्पित होकर उसमें जलवाष्प हो, मतलब जो है वो सीधा का सीधा वाष्प उसकी भाप बन के उड़ जाता है और उसका गड्ढा बन जाता है, लिक्विड फॉर्म उसका नहीं हो पाता, ठीक है। तो यूएसए ने कौन से ग्रह पर? ये मरकुरी पर ऐसा हुआ है। मरकुरी के बारे में सभी पॉइंट मैंने आपको बता दिए, नियरेस्ट है, स्मॉलेस्ट है, है ना। 59 डेज में ये घूर्णन करता है यानी रोटेशन करता है, 88 डेज में रिवोल्यूशन करता है, टेप्टर इसका 600 डिग्री है, है ना। तो ये सारी चीजें आप यही आप देखोगे बेटा, और कहीं पर आपको ये इतनी सारी जानकारी बुध के बारे में नहीं मिलने वाली। ओके, जो ऑफलाइन बच्चे मुझसे पढ़ते हैं उनको तो मालूम ही है, है ना। सुनिए अभी question number second, second question, किस राज्य या केंद्र शासित प्रदेश में दक्षिण पूर्व एशिया की पहली डार्क स्काई रिजर्व सेंचुरी खोली जाएगी? South East Asia's first dark sky reserve sanctuary will be opened in which state? तो बेटा ये कौन से स्टेट में है या फिर यूटी में ये डार्क स्काई सेंचुरी ओपन की जाएगी? Answer is Ladakh, Arunachal Pradesh, Delhi, Jammu Kashmir. तो बेटा आंसर इज लद्दाख। लद्दाख के अंदर ये डार्क स्काई सेंचुरी खोली जाएगी। इसमें सुनो डार्क स्काई क्यों बोला? अब डार्क स्काई कब होता है? रात में होता है बेटा, जब अंधेरा हो जाता है, है ना। तो ये वहाँ पर इसका खोलने का, ओपन करने का पर्पज क्या था कि प्रदूषण रहित जो अपना हो जाता है, पोल्यूशन ज्यादा हो जाता है, तो रात के समय पोल्यूशन की वजह से जो आसमान है वो साफ क्लियर दिखाई नहीं देता। तो ऐसी जगह चुननी थी जहाँ पर रात के समय आसमान बिल्कुल साफ क्लियर दिखाई दे, तो वो जगह लद्दाख में। और लद्दाख में यहीं पर बेटा एक नेशनल पार्क है। मैं लद्दाख के बारे में यहाँ पर आपको बात करूँगा, है ना। लद्दाख की मैं आपको बात करूँ यहाँ पर, तो लद्दाख की राजधानी तो कह सकते हैं लेह, ठीक है ना। और यहीं पर एक नेशनल पार्क है बेटा, कौन सा है, कौन सा नेशनल पार्क है? यहाँ पर मैंने आपको बताया पुचांग थांग। इसी नेशनल पार्क में पुचांग थांग, पुचांग थांग नेशनल पार्क में इसी के इस हिस्से में डार्क स्काई sanctuary, dark sky sanctuary reserve यानी डार्क स्काई रिजर्व की स्थापना की जाएगी। पुचांग थांग ये क्या है बेटा? ये नेशनल पार्क है और इसी नेशनल पार्क में डार्क स्काई रिजर्व की यहीं पर स्थापना की जाएगी। कहाँ? लद्दाख के अंदर। लद्दाख कहाँ? लद्दाख की राजधानी बेटा क्या है? लेह। लद्दाख क्या है? लद्दाख एक यूटी है, यूनियन टेरिटरी है, है ना, जो कि जम्मू कश्मीर का ही हिस्सा था पहले, जो एक राज्य था जम्मू कश्मीर। अब उसके दो हिस्से हो गए, एक तो जम्मू कश्मीर और एक लद्दाख, दोनों के दोनों यूनियन टेरिटरी बने, है ना। तो बेटा लद्दाख की राजधानी लेह और यहां पर नेशनल पार्क पुचांग थांग, इसको हिंदी में भी लिखता हूं बेटा, पुचांग थांग, ये नेशनल पार्क है पुचांग थांग। इसके अंदर ही बनाया जाएगा dark sky reserve. Dark sky reserve क्योंकि आसमान साफ चमकता है रात के समय में इस एरिया में, इसलिए यहीं पर डार्क स्काई रिजर्व की स्थापना की जाएगी लद्दाख के अंदर। अब लद्दाख की बात चली है तो मैं बेटा लद्दाख के बारे में आपको काफी कुछ चीजें मैं और आपको यहां का मैं आपको बताऊं, सुनिए ध्यान से। देखो लद्दाख क्या है? लद्दाख है एक यूटी, यूनियन टेरिटरी है, सबको मालूम है ना। लद्दाख के अंदर बेटा एक तो आप ये मान के चलें भारत का ये कोल्ड डेजर्ट है, भारत का ये कोल्ड डेजर्ट, ठंडा ठंडा मरुस्थल है भारत का ये, ठीक है। भारत में ये हाईएस्ट प्लेट्यू भी है, हाईएस्ट प्लेट्यू बोले तो भारत का सबसे ऊंचा पठार भी है लद्दाख। भारत का सबसे ऊंचा पठार लद्दाख। भारत का सबसे बड़ा पठार कौन सा है? डेक्कन प्लेट्यू, जो कि गुजरात, महाराष्ट्र, कर्नाटका में है। Deccan plateau is the largest plateau of India. Highest plateau of India Ladakh plateau. Coldest desert कौन सा? वो भी लद्दाख हो जाएगा। अब यहां मैं एक चीज आपको और बताऊं, एक माउंटेन है लद्दाख और इसके नी, इसके नीचे लद्दाख और इसके नी, लद्दाख के नीचे एक माउंटेन रेंज है जास्कर। कौन सी है? जास्कर। तो लद्दाख और जास्कर के बीच से, यहां से लद्दाख और जास्कर के बीच से विंडो इंडस रिवर फ्लो करती है। Indus river, Indus river flow between Ladakh mountain range and Zanskar mountain range. ये बच्चे ध्यान रखना है। Ladakh mountain range is the part of which Himalaya? कौन से हिमालय के पार्ट में लद्दाख है? तो बेटा ट्रांस हिमालय का पार्ट है, ध्यान रखना, ट्रांस हिमालय का पार्ट है, ट्रांस हिमालय का पार्ट है लद्दाख। ओके, याद रहेगा। ये सभी स्टैटिक पॉइंट आपको नोट करते हुए चलने हैं बेटा। दुनिया की सबसे ऊंची सड़क भी लद्दाख के अंदर है। हाईएस्ट, देखो ये भी मैं यहां पर लिख दूं, highest road, highest road in the world, जो कि लेह टू, लेह टू मनाली है, लेह टू मनाली दुनिया की सबसे ऊंची रोड है ये। लेह टू मनाली लगभग 5500 मीटर की ऊंचाई पर है, लगभग अप्रोक्स। लेह टू मनाली दुनिया की सबसे ऊंची रोड, वो भी लद्दाख के अंदर है, है ना। एक कोल्ड डेजर्ट बोला जाता है लद्दाख को। चलो ये क्वेश्चन मैंने कंप्लीट किया। देखो यही क्वेश्चन था, साउथ एशिया की पहली डार्क स्काई सेंचुरी खोली जाएगी लद्दाख में। चलो क्वेश्चन नंबर थर्ड पे देखते हैं अभी। हाल ही में दुनिया की आठवें अजूबे के रूप में किसे चुना गया? दुनिया के आठवें अजूबा किसको चुन लिया गया भाई? ये मंदिर आप देख रहे हो ना बेटा, ये टेम्पल है, ये टेम्पल है अंकोर वाट का मंदिर है, है ना। इसको ऐसे लिख सकते हो अंकोर वाट, हिंदी में अंकोर, अंकोर वाट, अंकोर वाट का टेम्पल है बेटा। ये दुनिया का सबसे बड़ा हिंदू मंदिर है, दुनिया का सबसे बड़ा हिंदू मंदिर है अंकोर वाट का मंदिर। किधर है बेटा, कौन से देश में? कंबोडिया, कंबोडिया, कंबोडिया कंट्री, ठीक है ना, जो कि म्यांमार के और भी ईस्ट में पड़ेगा, म्यांमार के और भी पूर्व में पड़ेगा कंबोडिया कंट्री, है ना। यहीं पर दुनिया का सबसे बड़ा, दुनिया का सबसे बड़ा हिंदू मंदिर है अंकोर वाट का मंदिर, है ना। इस अंकोर वाट के मंदिर को बनवाने वाले कौन थे बेटा? सूर्यवर्मन सेकंड। इसको बनवाने वाले राजा थे सूर्यवर्मन सेकंड। कौन से राजवंश के थे? खमेर राजवंश के थे। खमेर राजवंश के राजा थे सूर्यवर्मन सेकंड। दुनिया का सबसे बड़ा हिंदू मंदिर है और दुनिया के सात अजूबे पहले से थे बेटा, आठवें अजूबे में अंकोर वाट के मंदिर को शामिल कर लिया गया है, ठीक है। अब और सुनिए, देखो ये जो मंदिर है ना बेटा, अंकोर वाट का मंदिर दुनिया के सबसे बड़ा हिंदू मंदिर है और ये यूनेस्को की जो वर्ल्ड हेरिटेज साइट है यूनेस्को की, उसमें तो ये पहले से ही शामिल था। उसमें 1992 में यूनेस्को की लिस्ट में इसको डाल दिया गया था, लेकिन आठवां अजूबा इसको अभी रिसेंटली बनाया गया है अंकोर वाट के मंदिर को, जिसको, जिसके फाउंडर कौन थे? सूर्यवर्मन सेकंड। सूर्यवर्मन सेकंड ने बनवाया था, है ना। सूर्यवर्मन कौन से राजवंश के हैं? खमेर वंश के हैं, खमेर डायनेस्टी से रिलेटेड हैं सूर्यवर्मन। ओके, चलो आगे बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर फोर पर। रानी दुर्गावती टाइगर रिजर्व किस राज्य का सबसे बड़ा टाइगर रिजर्व बन गया? तो बेटा ये कौन से राज्य का, जो वीरांगना रानी दुर्गावती है, ये कौन से राज्य की है भाई? इससे संबंधित ये क्वेश्चन है जो ये आपको पता होना चाहिए। ये वीरांगना बहुत बड़ी वीर थी, वीरांगना थी कौन से राज्य की? मध्य प्रदेश की, है ना। तो यहीं का रानी दुर्गावती टाइगर रिजर्व भारत का नहीं, भारत का नहीं, मध्य प्रदेश का, सॉरी, मध्य प्रदेश का सबसे बड़ा टाइगर रिजर्व सेंचुरी ये बन गया है, है ना।
मध्य प्रदेश का कौन सा Rani Durgavati tiger reserve sanctuary बन गया? ये बना कैसे बड़ा? क्योंकि इसकी स्थापना तो पहले कर दी गई थी, लेकिन ये बड़ा कैसे हो गया? क्योंकि इसमें एक और वन्य जीव अभ्यारण्य, एक और सेंचुरी इसमें मर्ज कर दी गई है, मिला दी गई है, इसलिए ये बड़ा बन गया है अभी मध्य प्रदेश का, है ना। तो मध्य प्रदेश का ये सातवां नेशनल पार्क है, टाइगर रिजर्व है बेटा, सातवां, सातवां टाइगर, सातवां टाइगर रिजर्व है, है ना। और भारत का ये चौवनवा, भारत का चौवनवा टाइगर रिजर्व है, फिफ्टी फोर्थ नंबर है भारत में, और सेवेंथ नंबर है ये मध्य प्रदेश में टाइगर रिजर्व में, ठीक है ना बेटा। और मध्य प्रदेश में ये कौन से कौन से टाइगर रिजर्व को ऐड कर दिया गया? एक तो यही रानी दुर्गावती, ठीक है, ये बड़ा कैसे हो गया वो मैं आपको बता दूँ। रानी दुर्गावती में नोरादेही, नोरादेही, नोरादेही को मर्ज कर दिया गया, इन दोनों को मिला दिया गया। इस तरह से Rani Durgavati tiger reserve sanctuary जो है वो मध्य प्रदेश की सबसे बड़ी टाइगर रिजर्व सेंचुरी हो गई है, है ना। नोरा देही करना है, कहीं नोरा फतेही कर दो, वो एक्टर है डांसर है, वो नहीं। नोरा देही और रानी दुर्गावती, इन दोनों पार्क को ऐड कर दिया गया। इससे Rani Durgavati tiger reserve sanctuary सबसे बड़ी टाइगर रिजर्व सेंचुरी होगी मध्य प्रदेश की, है ना बेटा। मध्य प्रदेश की बात चली तो मैं यहां पर मध्य प्रदेश के स्टैटिक पॉइंट आपको जरूर बताऊंगा। सुनिए, मध्य प्रदेश की बात है बेटा, मध्य प्रदेश की राजधानी सबको मालूम है भोपाल, है ना। यहाँ के सीएम कौन है? शिवराज सिंह चौहान, शिवराज सिंह चौहान, है ना। यहाँ से नदियां बहुत सारी जाती हैं। मैं आपको यहाँ पर एक तो विंध्याचल माउंटेन रेंज आपको मैं बताऊंगा, विंध्याचल, विंध्याचल माउंटेन रेंज है यहीं पर, यहीं पर सतपुड़ा, यहीं पर सतपुड़ा माउंटेन रेंज है, है ना। यहाँ से नदियां कौन कौन सी जाती हैं भाई? यहाँ से नर्मदा रिवर, यहीं से ताप्ती रिवर, यहीं से बेतवा रिवर, यहीं से चंबल रिवर, है ना। ये सारी नदियां बेतवा, चंबल, ताप्ती, नर्मदा, बहुत सारी नदियां और भी बहुत सारी, जैसे केन नदी है, सोन नदी है, है ना, ताप्ती है, तो ये बहुत सारी और भी नदियां हैं जो मध्य प्रदेश से निकलती हैं, है ना। मध्य प्रदेश के अंदर बेटा टेम्पल्स हैं। सुनिए, सबसे ज्यादा तो यहाँ पर नेशनल पार्क है। भारत में सबसे ज्यादा नेशनल पार्क मध्य प्रदेश के अंदर है। भारत में सबसे ज्यादा, सबसे ज्यादा फॉरेस्ट एरिया है, फॉरेस्ट एरिया भारत का सबसे बड़ा वन क्षेत्र है मध्य प्रदेश में। भारत का सबसे बड़ा वन क्षेत्र है मध्य प्रदेश में। ओके, ये था बेटा स्टैटिक पॉइंट मध्य प्रदेश का। अच्छा, मध्य प्रदेश में मैं आपको टेम्पल्स भी बता दूं तो और भी अच्छा रहेगा ना। मध्य प्रदेश में बेटा खजुराहो टेम्पल है, नोट कर लेंगे। कौन सा टेम्पल है? खजुराहो। मध्य प्रदेश के अंदर खजुराहो टेम्पल आपको नोट करना है बेटा।
खजुराहो टेंपल। यहीं पर यहीं पर आपको जो अपना भारत का पुराना संसद भवन था, वो कौन से मंदिर की कॉपी था, तो वो मंदिर भी यहीं पर है। कौन सा मंदिर? चौसठ योगिनी, चौसठ योगिनी मंदिर, ये भी मध्य प्रदेश में है। खजुराहो मंदिर भी मध्य प्रदेश में है। मध्य प्रदेश में भारत की सबसे आद्य जनजाति, भारत की सबसे आद्य जनजाति, ओल्ड जनजाति बेटा गोंड, भारत की सबसे आद्य यानी गोंड जनजाति, ठीक है, ये गोंड जनजाति भी कहां पर है? मध्य प्रदेश में है। ओके, मेन मूल निवास स्थान मध्य प्रदेश में है इसका। अच्छा, और सुनिए मध्य प्रदेश में स्टैटिक पॉइंट बेटा, मध्य प्रदेश को क्या बोलते हैं? Tiger state, tiger state. Madhya Pradesh में प्रोजेक्ट टाइगर हुआ था, प्रोजेक्ट टाइगर की स्थापना हुई थी 1973 में। 1973 में प्रोजेक्ट टाइगर मध्य प्रदेश में चला था, है ना। भारत में सबसे ज्यादा टाइगर मध्य प्रदेश में, भारत से ज्यादा वन क्षेत्र मध्य प्रदेश में, भारत में सबसे ज्यादा नेशनल पार्क मध्य प्रदेश में, भारत में सबसे ज्यादा फॉरेस्ट एरिया मध्य प्रदेश में है। ये चीजें ध्यान रखना मध्य प्रदेश के बारे में। बहुत बड़ा राज्य है मध्य प्रदेश। ओके, मध्य प्रदेश भारत का सबसे बड़ा राज्य था पहले, लेकिन मध्य प्रदेश से छत्तीसगढ़ को अलग कर दिया तो मध्य प्रदेश अब सबसे बड़ा ना हुआ, सबसे बड़ा अब राज्य नहीं है। भारत का एरिया वाइज सबसे बड़ा राज्य राजस्थान होता है बेटा। चलो अगला क्वेश्चन देखिए, किस देश ने दुनिया के पहले धूम्रपान प्रतिबंध कानून 2022 को समाप्त कर दिया है? 2022 में बेटा आंसर है न्यूजीलैंड। सुनिए, न्यूजीलैंड ने, न्यूजीलैंड की 2022 में पीएम कौन थी बेटा? ठीक है, 2022 में न्यूजीलैंड, न्यूजीलैंड के पीएम जेसिका अर्डन, जेसिका अर्डन ये है, ये थी भाई जो जेसिका अर्डन न्यूजीलैंड की 2022 में ये पीएम थी और इसने तंबाकू पर प्रतिबंध लगा दिया था, धूम्रपान बिल्कुल पाबंदी लगाई थी और इसने एक एम बनाया था कि 2025 तक न्यूजीलैंड को हम टोबैको फ्री कर देंगे, तंबाकू फ्री कर देंगे। न्यूजीलैंड को 2025 तक तंबाकू फ्री कर देंगे। ये न्यूजीलैंड के पीएम जेसिंडा अर्डर्न ने ये वादा किया था, लेकिन अभी जो नए पीएम आए हैं, जो अभी नए पीएम आए हैं न्यूजीलैंड के, उन्होंने ये जो कार्यक्रम था, ये जो प्लान था, इसको रद्द कर दिया है। ये नए पीएम कौन है? क्रिस्टोफर लक्सन, है ना। अभी फिलहाल में नए पीएम कौन है? क्रिस्टोफर क्रिस्टोफर लक्सन। क्रिस्टोफर लक्सन ने ये सब बंद कर दिया कि ये सब कोई कानून नहीं, ऐसा कुछ नहीं होगा, ठीक है ना। तो क्रिस्टोफर लक्सन ने न्यूजीलैंड के जो पहले जो पीएम थी जेसिंडा अर्डर्न 2022 में, उसका जो निर्णय था कि धूम्रपान पर सब पर पाबंदी लगा देंगे, 2025 तक धूम्रपान निषेध हो जाएगा, पूरी कंट्री में हो जाएगा। लेकिन पीएम अभी चेंज हुए, क्रिस्टोफर लक्सन ने ये सब बंद कर दिया, अभी धूम्रपान उसमें चलेगा, है ना। चलो ये था क्वेश्चन। न्यूजीलैंड की राजधानी क्या है बेटा? वेलिंगटन। न्यूजीलैंड की राजधानी है वेलिंगटन। और न्यूजीलैंड को दक्षिण का या जी साउथ का या साउथ ईस्ट का ब्रिटेन कहते हैं, इंग्लैंड कहते हैं उसको, न्यूजीलैंड को। न्यूजीलैंड और ऑस्ट्रेलिया के बीच में तस्मान सागर है बेटा। न्यूजीलैंड और ऑस्ट्रेलिया के बीच में कौन सा सी है? तस्मान सी। ये बच्चे ध्यान रखना। ओके, चलो अगला क्वेश्चन। बाली यात्रा जो कि एशिया का खुला व्यापार मेला हाल ही में कौन से राज्य में शुरू किया गया? Where was Asia's largest annual trade fair Bali Jatra started? तो बेटा कहां स्टार्ट हुआ ये? नागालैंड, उड़ीसा, राजस्थान, अरुणाचल प्रदेश। तो answer is, answer is Odisha. Odisha में बन गया है, ठीक है ना। दुनिया का सबसे बड़ा व्यापार मेला ओडिशा में स्टार्ट किया गया है, ये ध्यान रहेगा आपको, ठीक है। अब ओडिशा के देखो सुनो, ये दुनिया का सबसे बड़ा जो मेला है ना बेटा, ये ओडिशा में महानदी के किनारे स्टार्ट किया गया है। आंसर क्या है? ओडिशा। तो ओडिशा में महानदी, महानदी के किनारे पर, बैंकोन, बैंकोन महानदी, महा, महानदी के किनारे पर किया है। यहां पर बोटिंग होगी बेटा, बोटिंग यानी नाव पर ये काम चलेगा, नाव पर कार्य होता है, नाव पर कार्य होता है बेटा, नाव यानी बोट होती है, उससे कार्यक्रम ये शुरू होता है, ध्यान रहेगी आपको। यहां पर नाव को चलाने वाली इस समय वहां की एक लोकल विंड हवा चलती है, वहां की लोकल विंड फ्लो होती है बेटा, बोई, बोईता हवा। कौन सी हवा? बोईता, बोईता, कौन सी? बोईता। ये हवा है वहां की, विंड पवन है, ये वहां की पवन है बेटा, ठीक है। कहाँ की, कहाँ की पवन है? उड़ीसा की, उड़ीसा की ये पवन है, है ना, विंड है। कौन सी? बोईता, जो कि उधर, जो कि उधर नाव को चलाने में सहायक सिद्ध होती है, सहायता करती है। जिस डायरेक्शन में बोईता हवा चलती है उसी डायरेक्शन में वो नाव को चलाते हैं उधर, ठीक है। ये था क्वेश्चन हमारा, है ना। अब उड़ीसा के बारे में और भी पॉइंट मैं आपको बता सकूं तो सुनिए। ओडिशा के जो राज्यपाल है वो है रघुवर दास, रघुवर दास, ये है राज्यपाल रघुवर दास, ठीक है। और ओडिशा के जो सीएम है नवीन पटनायक है, कौन है? नवीन पटनायक।
नवीन पटनायक वहाँ के सीएम है। कहाँ के? उड़ीसा के। उड़ीसा के अंदर राज्य, उड़ीसा राज्य के अंदर कौन कौन से मंदिर है बेटा? मैं कई बार बता चुका हूँ, मैं सिर्फ बोलूँगा, नोट कर ले रहे हैं। जगन्नाथ टेम्पल है उड़ीसा के अंदर, ठीक है ना। लिंगराज मंदिर है उड़ीसा के अंदर, कोणार्क मंदिर है उड़ीसा के अंदर। उड़ीसा के अंदर नेशनल पार्क कौन कौन से? चिल्का झील भी है और नेशनल पार्क भी है, और वहीं पर सिमलीपाल भी नेशनल पार्क है, वहीं पर भीतरकनिका भी नेशनल पार्क है उड़ीसा के अंदर। उड़ीसा की भाषा है उड़ी, उड़िया, और वहां की जो डांस है वो है ओडिसी, क्लासिकल डांस है ओडिसी। ये थे उड़ीसा के क्लासिकल पॉइंट, बहुत ही अच्छे पॉइंट थे, सबको नोट करते हुए चलना है आपको। क्वेश्चन नंबर सात, कौन से शब्द को मरियम वेबस्टर ने world world word of the year 2023 के लिए चुना है? तो बेटा ये कौन सा है? यह है ऑथेंटिक। ऑथेंटिक वर्ड है जिसको अभी चुन लिया गया है word of the year. Authentic का मतलब क्या होता है बेटा? ऑथेंटिक का मतलब क्या होता है बता सकते हैं? ऑथेंटिक का मतलब होता है बेटा प्रमाणिक। प्रामाणिक मतलब हर एक चीज में स्पष्टता है, सच्चाई है, ये मतलब होता है ऑथेंटिक। बोलते हैं ये बंदा ऑथेंटिक है भाई, सच्चा है, इसमें कोई भी दो राय नहीं है, कहीं पर भी झूठ बेदाग, इस पर कोई दाग नहीं है, झूठ का कोई धब्बा नहीं है, ये प्रमाणिक हो चुका है। ऐसा प्रमाणिक का मतलब होता है ऑथेंटिक, ठीक है। ये बात आप ध्यान रखना। मरियम वेबस्टर के बारे में आपको बताऊं, जो आपको ये दिख रहा है ना मरियम वेबस्टर, ये क्या है? एक डिक्शनरी है। ये दुनिया की सबसे पुरानी, दुनिया की नहीं यूएसए की आप करेंगे, यूएसए की ओल्ड डिक्शनरी, ठीक है, ओल्ड डिक्शनरी है बेटा ये यूएसए की। कहाँ की? यूएसए की बहुत ही प्राचीन डिक्शनरी है। इसमें से एक वर्ड लिया ऑथेंटिक, तो word of the year, word of the year कौन सा ईयर? 2023 का, उसमें ये ऑथेंटिक वर्ड को सबसे ज्यादा इसको मतलब पहचान मिली है। ओके, 2022 में भी वर्ड ऑफ द ईयर था भाई, जिसका क्वेश्चन अभी बना था। 2022 में वर्ड ऑफ द ईयर कौन सा था? 2022 का वर्ड ऑफ द ईयर था गैस लाइटिंग। कौन सा था बेटा? गैस लाइटिंग। मैं लिख देता हूं gas lighting, gas lighting word of the 2022, ठीक है, गैस लाइटिंग। अगले क्वेश्चन पे चलते हैं अभी। राष्ट्रीय स्तर का प्रदूषण प्रतिक्रिया, राष्ट्रीय स्तर का प्रदूषण प्रतिक्रिया अभ्यास भारतीय तटरक्षक बल द्वारा कौन से राज्य में आयोजित किया जाएगा? Where was the national level pollution response exercise conducted by the Indian coastal guard, coast guard recently? तो बेटा ये है गुजरात के अंदर। आंसर क्या है? आंसर है गुजरात, गुजरात के अंदर है बेटा ये। राष्ट्रीय स्तर का प्रदूषण प्रतिक्रिया अभ्यास भारतीय तटरक्षक बल द्वारा कौन से राज्य में? गुजरात में स्टार्ट किया जाएगा बच्चे, ध्यान रखना। ओके, गुजरात के जो सीएम है, मैं गुजरात के बारे में यहां पर जानकारी आपको दूं, सुनिए। गुजरात के सीएम कौन है? भूपेंद्र भाई पटेल, भूपेंद्र भाई पटेल। यहाँ के राज्यपाल कौन है? गुजरात के गवर्नर कौन है? राज्यपाल कौन है भाई? ये है आचार्य देवव्रत। आचार्य आचार्य देवव्रत, आचार्य देवव्रत, ये राज्यपाल हैं गुजरात के अंदर। ओके, तो गुजरात की मैं बात कर रहा था बेटा, गुजरात का जो एक राष्ट्रीय स्तर का प्रदूषण प्रतिक्रिया अभ्यास भारतीय तटरक्षक द्वारा, उस प्रदूषण प्रतिक्रिया अभ्यास का नाम क्या था बेटा? ये नाम था नेट पोलरेक्स। नाम था इसका net, N A T, net Polrex, net Polrex, net Polrex, ये नाम था इसका, नेट पोलरेक्स। ओके, बात समझ में आ गई। और ये भारत में नेट पोलरेक्स कौन से नंबर का? नौवें नंबर का है, नाइन्थ प्लेस है इसका, है ना। भारतीय तटरक्षक बल की स्थापना कब हुई? भारतीय तटरक्षक बल की स्थापना 1978 में हुई। भारतीय तटरक्षक बल 1978 में पहचान में आया। हेडक्वार्टर नई दिल्ली में इसका। तटरक्षक बल का हेडक्वार्टर किधर है बेटा? नई दिल्ली में, न्यू दिल्ली में हेडक्वार्टर है। ओके, इसके महानिदेशक कौन है? राकेश पाल। इसके महानिदेशक कौन है? महानिदेशक, महानिदेशक कौन है भाई इसके? इसके महानिदेशक हैं राकेश पाल। कौन सा? राकेश पाल, ये महानिदेशक है बेटा। चलो अगला क्वेश्चन देखते हैं। हाल ही में सुप्रीम कोर्ट में डॉक्टर भीमराव अंबेडकर की प्रतिमा का अनावरण किसके द्वारा कर दिया गया? ये भीमराव अंबेडकर की प्रतिमा का अनावरण द्रौपदी मुर्मू ने ये कर दिया है भाई। द्रौपदी मुर्मू जी ने ये कर दिया है। ओके, द्रौपदी मुर्मू ने ये किया है अभी। देखो बेटा, भीमराव अंबेडकर ने ही संविधान को बनाया था, लेकिन लिखने वाले है ना डॉक्टर प्रेम प्रेम बिहारी राय ज्यादा लिखने वाले। देखो भारतीय संविधान का निर्माण किया था भीमराव अंबेडकर ने ड्राफ्ट कमेटी के द्वारा, है ना, प्रारूप समिति के द्वारा, लेकिन उसको अपने हाथ से इन्होंने नहीं लिखा, अपने हाथ से लिखने वाले थे प्रेम बिहारी राय ज्यादा, ठीक है ना। प्रेम बिहारी राज राय ज्यादा ने भारत का संविधान अपने हाथ से लिखा था, है ना। अगला क्वेश्चन देख सकते हैं, देखो अच्छा इसी क्वेश्चन की मैं बात करूं बेटा, द्रौपदी मुर्मू इसका आंसर है। सुप्रीम कोर्ट की स्थापना कब हुई थी बेटा? 1950 में। सुप्रीम कोर्ट की स्थापना 1950 में हो गई थी। और सुप्रीम कोर्ट के सबसे पहले जज कौन थे बेटा? ही, हीरा कानिया, हीरालाल कानिया सबसे पहले जज थे बेटा, हीरालाल जे कानिया, ये कर सकते हो आप, हीरा लाल जे कानिया, हीरालाल जे कानिया ये सबसे पहले सुप्रीम कोर्ट के मुख्य जज थे बेटा, न्यायाधीश थे भारत के। अभी कौन है? डी वाई चंद्रचूड़। अभी मुख्य न्यायाधीश हैं D Y Chandrachud. D Y Chandrachud अभी अभी D Y Chandrachud supreme court के ये हेड हैं, मुख्य न्यायाधीश हैं, है ना। आगे बढ़े बेटा, आगे बढ़ते हैं लास्ट क्वेश्चन पर। आज का जो लास्ट क्वेश्चन है, हाल ही में राष्ट्रीय अंगदान दिवस मनाया गया है। Recently when was national organ organ donation day celebrated? Answer is 27 NOVEMBER। बहुत सारे डॉक्टर हैं बेटा, उन्होंने भी अपना अंगदान देने का फैसला कर लिया है। ये मरने के तुरंत बाद होते हैं, है ना, ये घर वालों की रजामंदी से होते हैं, क्योंकि ऐसा हम नहीं कर सकते, इसमें बहुत सारी अड़चने भी होती, धार्मिक मामला भी आ जाता है। लेकिन आज के जो पढ़ा लिखा समझदार जो इंसान है वो सोचता है नहीं, किसी से मेरे बाद मेरे ही अंग किसी दूसरे आदमी के काम आए तो इससे अच्छा क्या हो सकता है। इसलिए बहुत सारे डॉक्टर्स हैं जिन्होंने यहाँ पर बोला है कि भाई हमारे भी, हम भी, हम अपना जो ऑर्गन है वो डोनेट करेंगे। तो ये राष्ट्रीय अंगदान दिवस, राष्ट्रीय यानी भारत का राष्ट्रीय अंगदान दिवस कौन सा होता है? 27 NOVEMBER होता है बेटा। आज के लिए इतने क्वेश्चन थे, ठीक है। बहुत ही जल्दी नई क्लास में मैं आपके सामने क्वेश्चन रखता हूं। इन सभी क्वेश्चंस को आपको उनके स्टैटिक पॉइंट के साथ नोट करते हुए चलना है, ठीक है। एक रजिस्टर तैयार कीजिए जिसमें स्टैटिक जी के अलग से, CURRENT AFFAIRS अलग से, हिस्ट्री ज्योग्राफी पॉलिटी अलग से आपको तैयार करनी है, ठीक है। चलो मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में बेटा। Thank you very much. Okay.